Hello and welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपका स्वागत है। मैं आपको गाइड करूंगी कि आप अपनी लाइफ की इंसाइट्स पाने के लिए मेरी प्रीवियस रीडिंग्स को ज़रूर से विज़िट कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर ओल्ड सब्सक्राइब है सब्सक्राइबर हैं तो welcome back to my channel. और एक वो रीडिंग जो मैं बहुत कम करती हूँ लेकिन जिसकी वेट आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों को हमेशा रहती है, what is in their minds, Unke Dimag Me Kya Chal Raha Hai. तो ये कोई भी हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं किसी लव रिलेशन के ही बारे में मैं बात करूं, जनरल रीडिंग है तो जितने पॉसिबल जितने पॉसिबल आउटकम्स होंगे इस कार्ड के, वन कार्ड रीडिंग है तो वो सभी पॉसिबल आउटकम्स को मैं देखूंगी। इसका मतलब ये नहीं कि सारे मैसेज आपके लिए हैं। So take what resonate and leave the rest for others. जो आपको लगता है कि ये मैसेज आपके लिए हो सकता है उस पर भरोसा कर लीजिए कि वो आपके लिए है, और जो आपको लगता है कि नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता, नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता, तो वो मैसेज आपके लिए नहीं हो सकता है कि ये रीडिंग आपके लिए हो, हो सकता है कि ये रीडिंग बिल्कुल भी आपके लिए ना हो, क्योंकि ज़रूरी नहीं है, जनरल रीडिंग्स हैं तो आपके साथ रेजोनेट करें। आप अपनी पर्सनल सिचुएशन के लिए, लव रिलेशन के लिए एक पर्सनल टैरो गाइडेंस लेके इस कन्फ्यूजन को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। एनर्जीज change होती रहती हैं। टैरो जो है एनर्जीज पर बेस्ड होता है, माइंड एनर्जीज, हार्ट एनर्जीज। तो अभी हम माइंड एनर्जीज में, कॉन्शियसनेस में टैप इन करेंगे। डिवाइन मैस्कुलिन या जो मैस्कुलिन कॉन्शियसनेस है उसके माइंड में टैप इन करेंगे और जो सबसे प्रोमिनेंट मैसेजेस होंगे वो हमको यहाँ पर देखने मिलेंगे। ऑब्वियसली जिस व्यक्ति के बारे में आप इंक्वायर करें आप उनके साथ शायद टॉकिंग टर्म्स पे नहीं है, या फिर आप शायद डायरेक्टली उनको नहीं पूछ सकते हैं कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है और आप उधेड़बुन में चल रहे हैं, या किसी लव रिलेशन में है, सेपरेशन में है, लड़ाई हो रखी है, लीगल मैटर्स में कहीं है और आप जानना चाह रहे हैं कि उस व्यक्ति के माइंड में क्या चल रहा है, तो चलिए ये क्वेश्चन, ये टैरो रीडिंग शायद आपकी थोड़ी मदद कर पाए। So what is in their mind. और वन कार्ड रीडिंग में हमारे पास जो कार्ड आया है, उप्स, um, यहाँ रखना पड़ेगा शायद इसको, यस, ईगल, ईगल कार्ड है ये, राइट। ईगल माने शायद ईगल को चील कहते हैं हिंदी में। ईगल कार्ड है, गार्डियन ऑफ फेदर्स। <laughs> ओके, तो चील का कार्ड है, तो एक बहुत ही शार्प आई इन लोग इस इन इस व्यक्ति ने एक बहुत ही शार्प आई आपके ऊपर रख रखी है। वो बहुत बुरी तरीके से हैवीली आपको स्टॉक कर रहे हैं आपके सोशल मीडिया पर या जहाँ पर भी वो आपको स्टॉक कर सकते हैं। अगर आपके घर के आसपास कहीं रहते हैं तो स्पाई कर रहे होंगे आपको, बहुत पैनी नज़र उन्होंने आपके ऊपर बना रखी है।
या फिर उन्होंने आ, कोई मैसेंजर्स के थ्रू इनडायरेक्टली आपके ऊपर नज़र बनाने की कोशिश करी हो, लोगों को आपके यहाँ भेज कर इनडायरेक्ट तरीके से जानने की कोशिश कर रहे होंगे कि आपके माइंड में क्या चल रहा है, क्योंकि ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा इस समय अपने माइंड में है। अगर आप देखें ईगल के चारों तरफ कैसे ये पूरा ऑरा बना हुआ येलो कलर का, ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा अपने मेंटल थॉट्स के अंदर है। This person is not in his heart at all. ये व्यक्ति बिल्कुल भी अपने दिल से नहीं सोच रहा है, ये पूरी तरीके से अपने दिमाग से इस समय में सोच रहा है और अपना एक भी मूव ऐसा नहीं करना चाहता कि जिससे इसको आ, किसी तरह का कंफ्यूज, किसी तरह की परेशानी में चला जाए। बहुत ही ज़्यादा ये व्यक्ति जो है ना, बहुत ज़्यादा, तो व्यक्ति अपने दिमाग में बहुत सारे इसके प्लानिंग्स बन रहे हैं, दिमाग बहुत ज़्यादा ओवरली थिंक कर रहा है, ओवरली विचार चल रहे हैं, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, नेक्स्ट स्टेप मेरा क्या होना चाहिए, और बहुत कीनली कीनली सिचुएशंस को और आपको ये व्यक्ति ऑब्जर्व कर रहा है। Okay, this person is and yes definitely ये व्यक्ति बहुत सारा समय आपके बारे में सोचने में बिता रहा है और ये थॉट्स कोई बहुत अच्छी थॉट्स नहीं है, ये थॉट्स कोई बहुत लविंग थॉट्स तो डेफिनेटली नहीं है। ओके, हम्म, ये व्यक्ति आपके ऊपर अपना कंट्रोल वापस लेने की कोशिश कर रहा है, सम how सम किसी तरीके से आप आपके ऊपर अपना कंट्रोल जो इसका छूट गया वो कंट्रोल को वापस से गेन करने की व्यक्ति कोशिश कर रहा है। ये व्यक्ति वैसे तो इसको खुद भी नहीं पता है कि इसको आपके साथ कैसा बिहेव करना चाहिए, इसको आगे आपके साथ कैसा चलना चाहिए, ये खुद भी काफ़ी कंफ्यूज्ड है, बट स्टिल वो क्लैरिटी पाना चाह रहा है कि आप इसका इस बारे में क्या सोचना है, आप इस बारे में क्या विचार रखते हो। ये व्यक्ति आपके साथ के अपने रिलेशन को लेके या जो कुछ भी मुद्दा आपके बीच में चल रहा है उसको लेके बहुत एनालिटिकल है, बहुत कैलकुलेटेड तरीके से स्ट्रॉन्ग मेंटल क्लैरिटी के साथ में आगे बढ़ना चाहता है। वेरी एनालिटिकल, तोल मोल के मेंटल एक्सरसाइज इसके माइंड में काफ़ी चल रही है। किंग ऑफ स्वॉर्ड्स है एक्चुअली, गार्डियन ऑफ एंजल जो कार्ड है ना, ये वाला कार्ड, ये किंग ऑफ स्वॉर्ड जो अपने क्लासिकल टैरो के अंदर किंग ऑफ स्वॉर्ड्स कार्ड होता है, ये जो आपको पता है इंटेलेक्चुअल क्लैरिटी का कार्ड है। किंग ऑफ स्वॉर्ड्स कोई भी काम अपने दिल से नहीं सोचता, वो दिमाग से सोच समझ के कैलकुलेट करके एनालाइज करके लॉजिकल थिंकिंग के साथ, लॉजिकल थिंकिंग के साथ अपने माइंड का पूरा यूज़ करके चीज़ों को रैशनलाइज वे में सोचना, और जो भी अगर कोई चैलेंज है तो उसके कोई बहुत ही प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस निकाल कर लाने की कोशिश कर रहा है। But at the same time I can tell you कि ये व्यक्ति जो भी है इनजस्टिस नहीं करना चाहता, ना खुद के साथ इनजस्टिस करना चाहता, ना आपके साथ इनजस्टिस करना चाहता है। फेयर रहना चाहता है ये व्यक्ति, अपने मतलब जल्दबाजी में आके कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहता कि आपके साथ कुछ गलत हो जाए या उनके साथ कुछ गलत हो जाए। तो फेयर रहना चाहता है, ईमानदार रहना चाहता है। और डेफिनेटली ये व्यक्ति अपने माइंड से आपके और उनके बीच की प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहता है। ये माइंड इसलिए नहीं लगा रहा है कि वेट फॉर ए वाइल, हाँ, तो ये व्यक्ति आपके और इनके बीच की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जितना भी माइंड लगा रहा है वो आपके और इनके बीच की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लगा रहा है और चीज़ों को और ख़राब नहीं करना चाहता। कुछ जल्दी बोल के या जल्दी एक्शन लेके आपके और इनके बीच की चीज़ों को सॉल्व करना चाहता है। सोचने से पहले, कम्युनिकेट करने से पहले बहुत ही ज़्यादा, शायद इसीलिए शायद आपके साथ टॉकिंग टर्म्स में नहीं है, क्योंकि वो सोच रहा है कि किस तरीके से कम्युनिकेट किया जाए, क्या सही तरीका है कम्युनिकेशन का, सही तरीका क्या है, कैसे अपने अपने थॉट्स को कैसे मैं एक्सप्रेस करूँ, सही तरीके से कैसे एक्सप्रेस कर सकता हूँ। मे बी ये व्यक्ति आपको टेक्स्ट भेजने की या फिर रिटर्न फॉर्मेट में मैसेज भेजने की, टेक्स्ट भेजने की कोशिश कर रहा हो, बट वही मैंने आपको बोला ना कि ये लिखने से, एक एक शब्द लिखने से पहले या एक एक शब्द टाइप करने से पहले बहुत ही ज़्यादा ओवर थिंकिंग भी कह सकते हैं हम इसको, जिस वजह से ये कुछ भी एक्शन नहीं ले रहा है। सोच रहा है एक्शन लेने की या बात करने की या कम्युनिकेट करने की, बट नहीं कर रहा है। ये व्यक्ति ने अपने आप को आपसे इमोशनल डिटैच करने की कोशिश कर रहा है, इमोशनली डिटैचमेंट की कोशिश कर रहा है, इमोशनल डिटैचमेंट की कोशिश कर रहा है, क्योंकि अगर वो आपके साथ इमोशनल कनेक्ट होगा तो शायद उसको डर है कि एक तो आप उस पर कंट्रोल, वो आप पर कोई कंट्रोल गेन ना कर ले, ऐसा मतलब आप उस पर कंट्रोल गेन ना कर लें, आ, वो डर है उसको कि मैं अपना इमोशंस, अपने हार्टफुल फीलिंग्स को मैं बता दूंगा तो कमज़ोर पड़ जाऊंगा, मेरा कंट्रोल निकल जाएगा, या फिर यस डेफिनेटली ये व्यक्ति अपने हार्ट को अपने कंट्रोल में रखना चाहता है, इसको अपनी फीलिंग्स को अपने कंट्रोल में रखना चाहता है, आपके अंडर में कंट्रोल में अपनी फीलिंग्स और अपने हार्ट को देना नहीं चाहता, इसलिए वो इमोशनल डिटैचमेंट की प्रैक्टिस कर रहा है। इमोशनल डिटैचमेंट हंड्रेड परसेंट हुआ नहीं, अगर हुआ होता तो वो इतनी बुरी तरीके से आपके ऊपर नज़र नहीं रख रहा होता, बट क्योंकि उसका बहुत सारा ध्यान, टाइम, एनर्जी आपके आपकी चीज़ों को, आपकी गतिविधियों को नोटिस करने में जा रही है, तो डेफिनेटली इमोशनल डिटैचमेंट की कोशिश की जा रही है, बट इमोशनल डिटैचमेंट हुआ नहीं है।
ये व्यक्ति आपके साथ में अपने लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप को लेकर ज़्यादा सोच रहा है, शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप के लिए नहीं सोच रहा है। लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप को कैसे ले जाया जाए, लॉन्ग टर्म में इस चीज़ को कैसे हैंडल किया जाएगा, लॉन्ग टर्म में इस इसका नतीजा क्या निकलेगा, इस तरीके से ये चीज़ें सोच रहा है। और इसी वजह से शॉर्ट टर्म ऐसी कोई चीज़ें ये नहीं कर रहा है कि जैसे शॉर्ट टर्म में एक कॉल कर लिया, बात कर ली, मैसेज कर लिया, टेक्स्ट कर लिया, हाय हेलो कर लिया, ठीक है, कॉफ़ी पीने के लिए मिल गए, या फिर ये शॉर्ट टर्म चीज़ें हैं। लेकिन ये व्यक्ति शॉर्ट टर्म के बारे में सोच ही नहीं रहा, ये व्यक्ति लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहा है आपके साथ के रिलेशन को। और अगर लॉन्ग टर्म इसको ले जाया जाएगा तो इसको कैसे, इसमें कैसे आगे बढ़ा जाएगा, इस विषय पर लेकर ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा थिंकिंग कर रहा है इस समय में। अपने प्रीवियस रिलेशनशिप्स के में इसके जो एक्सपीरियंस रहे हैं और अपने अब तक की लाइफ के इसके जो नॉलेज गेन करी होगी या, या फ्रेंड्स के रिलेशंस को देख के, फैमिली में दूसरे लोगों के रिलेशंस को देख के जो एक्सपीरियंस गेन किया ना, उस एक्सपीरियंस के बेस पे आपके साथ के अपने रिलेशन को लॉन्ग टर्म में सही डायरेक्शन में कैसे ले जा सकता है, सही तरीके से कैसे कम्युनिकेट कर सकता है, आपके और उनके बीच की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकता है कि जिसमें दोनों पार्टीज़ का, आपका और उनका दोनों का बुरा ना हो, भला हो दोनों का, दोनों का, दोनों के साथ जस्टिस हो, इन सब चीज़ों के बारे में डेफिनेटली ये व्यक्ति सोच रहा है। um, लेकिन कई बार ऐसा होता है ना कि जब हम सोचते बहुत ज़्यादा है तो एक्शन नहीं ले पाते, तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि रिलेशनशिप में पॉज आ गया है या ये व्यक्ति ने आपके बारे में बिल्कुल सोचना ही बंद कर दिया है, तो ऐसा तो बिल्कुल भी मुझे नहीं दिखता है। ये व्यक्ति आपके बारे में असर्टिव है, पॉजिटिव सोचता है और बस यही है कि वो अपने किसी भी ऐसे डिसीजन पे बाद में जाके पछताना नहीं चाहता है। इस वजह से ये आपको थोड़ा कोल्ड और डिस्टेंट भी नज़र आ रहा होगा, क्योंकि ये किंग ऑफ स्वॉर्ड्स कार्ड है तो कोल्ड एंड डिस्टेंस बिहेव कर रहा होगा, ताकि आप इसको ताकि आप ये ना सोचे कि इमोशनल लेवल पर ये कहीं ना कहीं आपको मिसगाइड नहीं करना चाहता, इसलिए ये अपने इमोशंस को आपसे छुपा के रखना चाहता है। जैसा कि मैंने कहा कि ये व्यक्ति काफ़ी हद तक माइंड में है, आप लोगों के बीच में टेलीपैथिक कम्युनिकेशन ज़रूर से चल रहा होगा। आपके साथ में ये मेंटली टेलीपैथिकली आपके साथ कम्युनिकेट करने की, टेलीपैथिकली आपके साथ कनेक्ट होने की और आपके माइंड में क्या चल रहा है इस वाइब्रेशन को टेलीपैथिकली सेंस करने की, रीड करने की ये व्यक्ति कोशिश कर रहा होगा।
ये व्यक्ति मैच्योरिटी और विजडम के साथ में आप अपने रिलेशन को अब आपके साथ आगे बढ़ाना चाहता है। पहले चाहे जो भी हुआ हो, आप दोनों के आप दोनों ने कोई इमेच्योर या जल्दबाजी में कोई डिसीजंस लिए हो, लेकिन अब ये मैच्योरिटी के साथ में, वाइस विजडम के साथ में मैच्योर डिसीजंस लेना चाहता है। But at the same time ये व्यक्ति किसी तरह के इमोशनल ड्रामा में आपके साथ नहीं फंसना चाहता। ये व्यक्ति because this person is, ये काफ़ी वाइज और एक्सपीरियंस पर्सन है और इसलिए ये आपके साथ अपने रिलेशन को कुछ इस तरीके से आगे बढ़ाना चाहता है कि आपके साथ रहते हुए भी इसकी इंडिपेंडेंस ख़त्म ना हो, इसकी ऑटोनॉमी ख़त्म ना हो, इसका सेल्फ कंट्रोल, मतलब आपका कंट्रोल ना चला जाए उसके हाथ में, कहीं आप आपके हाथ में वो अपनी लगाम नहीं देना चाहता। कंप्लीटली मेंटली इमोशनली डिटैच रह के अपनी आइडेंटिटी को मेंटेन रखते हुए, अपनी सेल्फ डिपेंडेंस को मेंटेन रखते हुए आ, ही आगे बढ़ना चाहता है। इसकी अपनी पहचान अलग बनी रहे, आपकी पहचान अलग बनी रहे, एक एक फेयर डिस्टेंस रख कर अपनी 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 इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी को मेंटेन रखते हुए रिलेशन अगर किसी तरीके से आगे बढ़ सके, और क्या ऐसा पॉसिबल है जिस तरह की ये सोच रहा है, इस तरह के से अगर ये बढ़ाना चाहे रिलेशन को, तो क्या ये उस रिलेशन को आगे बढ़ाना बढ़ा सकेगा? क्या ऐसा ऑफर उसको आपको देना चाहिए? इस विषय में ये व्यक्ति सोच रहा है। मुझे लगता है कि ये व्यक्ति काफ़ी कैलकुलेटिव तरीके से आपके साथ के अपने रिलेशन को आगे बढ़ाना चाह रहा है, जिसमें इसको अपनी फीलिंग्स को शेयर ना करना पड़े, जिसमें इस अपने हार्ट को ओपन ना करना पड़े, जिसमें इसको अपना इमोशनल कंट्रोल आपको ना देना पड़े, जिसमें इसकी फ्रीडम ख़त्म ना हो, जिसमें जिसमें इसकी इंडिपेंडेंस ख़त्म ना हो, जिसमें इसकी ऑटोनॉमी ख़त्म ना हो। I think ये व्यक्ति काफ़ी एनालिटिकल तरीके से अब इस रिलेशन को, कैलकुलेटिव तरीके से इस रिलेशन को आगे बढ़ा रहा है। मेंटल लेवल पर आपको कंट्रोल करने की या मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर इस समय में इस व्यक्ति की ये एनर्जी, ये एनर्जी change हो सकती है ऑब्वियसली, लेकिन इस समय में प्रेजेंटली इस व्यक्ति की ये एनर्जी है। अगर इस व्यक्ति की ये एनर्जी है तो I tell you कि आप भी इमोशनल डिटैचमेंट की प्रैक्टिस कीजिए, आप भी अपनी इंडिपेंडेंस और ऑटोनॉमी को बनाए रखने की कोशिश कीजिए, और आप भी लॉन्ग टर्म में सोचिए कि क्या ऐसे कैलकुलेटिव व्यक्ति के साथ में, ऐसे एनालिटिकल माइंड के साथ में आप कोई इमोशनल बैलेंस, कोई इमोशनल अटैचमेंट बना के कहीं कोई गलती तो नहीं करेंगे। ओके, सो कॉशन के साथ में this is the reading for what is happening in their minds, वे उनके दिमाग में क्या चल रहा है। काफ़ी खुराफात पक रही है, काफ़ी खिचड़ी पक रही है, तो थोड़े समय के लिए इस खिचड़ी को छोड़ दीजिए, अपने आप पर फोकस कीजिए, अपने आप पर ध्यान दीजिए। कुछ समय बाद हम फिर इस एनर्जी को चेक करेंगे, अगर ये change होती है तो वेल एंड गुड, नहीं होती है तो स्टेटस कुओ यानी डिस्टेंस मेंटेन बना के रखिए। Thank you very much for watching.